दोस्तों, shiv kripa परिवार में आपका हार्दिक स्वागत है। कई लोग साधना नहीं करते, तपस्या नहीं करते, वो नॉर्मल पूजा पाठ करते हैं और नॉर्मल पूजा पाठ से उन्हें देवता की सवारी प्राप्त होती है, देवता की भक्ति प्राप्त होती है, देवता की शक्ति प्राप्त होती है और वो अपने दुख का निवारण तो कर ही लेते हैं, साथ साथ में और लोगों के दुखों का निवारण भी वो कर लेते हैं। देवता से पूछा लेके दूसरे व्यक्तियों के बारे में जान लेते हैं, उनकी समस्या का निवारण कर लेते हैं। तो जो नॉर्मल पूजा हम करते हैं, अगर आप वो पूजा तरीके से करते हो तो आप भी इन चीज़ों को प्राप्त कर सकते हो। इसमें आपको कोई भी साधना नहीं करनी, कोई भी तपस्या नहीं करनी होती। तो आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि रोज़ की पूजा पाठ का क्या नियम होता है, क्या विधि होती है जिससे आपको ये सारी चीज़ें प्राप्त हो, उस देवता की सवारी तक आपको प्राप्त होगी। बाकी आपकी इच्छा की बात है कि आप अपने इष्ट देव की सेवा में कुछ ऐड करना चाहते हैं, कुछ मंत्र ऐड करना चाहते हैं, कुछ भोग ऐड करना चाहते हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो ध्यान से सुनिए, मैं आपको जो बता रहा हूँ। उससे पहले बता दूं, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे हैं shiv kripa परिवार पे, तो आपके सीधे हाथ पे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा दीजिए, Subscribe कीजिए चैनल को ताकि आप हमारे साथ जुड़ सकें। साथ ही बेल आइकन को दबाइए, घंटे के निशान को, ताकि जो भी जानकारी हम डालें भक्ति भक्ताई से रिलेटेड वो आपको सबसे पहले मिले। तो सबसे पहले आपको एक समय बांधना होगा, चाहे आप नौकरी करते हैं, चाहे आपका कोई बिजनेस है, चाहे कुछ भी आप कार्य करते हैं, आप अपने कार्य के हिसाब से एक समय बांध लीजिए। मान लीजिए, मैं अपना उदाहरण देता हूँ, मुझे आठ बजे ड्यूटी जाना होता है और सात बजे मैं शाम को ड्यूटी से घर आता हूँ। तो सुबह छः बजे मेरा पूजा का समय है, छः से साढ़े छः, छः से साढ़े छः के बीच में पूजा पे बैठ जाना है, यानी जोत जल जानी चाहिए, यानी जोत का जो प्रकाश है वो हो जाना चाहिए। और शाम को जब मैं सात बजे आता हूँ तो साढ़े सात बजे मैं पूजा करता हूँ, साढ़े सात से आठ बजे, यानी आधा घंटा का जो गैप है उसके अंदर अंदर आपको करना होता है। तो इसी प्रकार से आप चाहे नौकरी करते हैं, चाहे आपका खुद का काम है, आप ये देखिए कि आपका कौन सा समय ऐसा है जिस समय को आप लगातार दे सकते हैं पूजा में, चाहे सुबह वो छः बजे का हो, पाँच बजे का हो, सात बजे का हो, साढ़े सात बजे तक, पर ज़्यादा आठ, साढ़े आठ, नौ, दस ज़्यादा लेट मत करना। सूर्य निकलने से वैसे पहले पहले वैसे पूजा होती है तो सबसे उत्तम होती है, और शाम को आठ बजे तक आप पूजा कर लीजिए। तो एक समय आप बांधिए कि इस समय मुझे, यानी आधा घंटे का जो गैप होना चाहिए, यानी आधे घंटे के बीच में छः से साढ़े छः के बीच में मान लीजिए, साढ़े सात से आठ के बीच में आपको बैठ जाना है पूजा पे। अब जब आप बैठ जाते हैं पूजा पे तो वो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप जब बैठते हैं, नहा धोकर जब आप बैठोगे, नहा धोकर जब आप बैठे, इन चीज़ों का ध्यान रखें कि कई बार हम क्या करते हैं कि जैसे धुले कपड़े हुए वो ही पहन लिए, फिर जोत कर दी, पूजा कर ली। तो या तो कोई लंगोट ले लीजिए या कोई कुर्ता पजामे यानी ढीले ढाले कपड़े ले लीजिए, वो सिर्फ और सिर्फ आप पूजा के लिए रखिए कि जब आपको पूजा करनी होगी तभी आप उन कपड़ों को धारण करेंगे। सुबह आप स्नान करते हैं तब उन कपड़ों को धारण कीजिए, पूजा कीजिए, पूजा ख़त्म, कपड़े उतारिए और अपने काम के कपड़े पहन लीजिए। शाम को जब आप आते हैं, पसीनों में आते हैं, हारे थके आते हैं, तो स्नान करें, स्वच्छ होकर उन कपड़ों को धारण कीजिए, उसके बाद पूजा कीजिए। तो क्योंकि मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब आप पूजा करते हैं तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनमें आपकी पूजा की ऊर्जा होती है, आपके मंत्र जाप की ऊर्जा होती है। जैसे आपकी माला, आपका आसन, माला और आसन, जिस आसन पर आप विराजमान हो, जिस आसन पर आप बैठे हुए हो, और आपके कपड़े जो होते हैं, जो आपने कपड़े जिस समय पर पहन रखे हैं, अगर उन्हीं कपड़ों को, क्योंकि जिन कपड़ों को आप बार बार आप पूजा में इस्तेमाल कर रहे हो तो उनके अंदर भी ऊर्जा होती है, तो वो ऊर्जा आपके अंदर समाहित होती है, धीरे धीरे इकट्ठी होनी शुरू हो जाती है। तो मंदिर की सफाई वगैरह करके अच्छी तरीके से, बढ़िया तरीके से, उसके बाद में आप जोत जलाइए अपने इष्ट देव की, धूपबत्ती लगाइए इष्ट देव की। अगर आपके पास कोई मंत्र है, चाहे वो गुरु मंत्र हो, चाहे वो इष्ट मंत्र हो, आप अपनी इच्छा से किसी मंत्र का जाप करना चाहते हो तो उस मंत्र का आप जाप कीजिए। पर जब आप जाप करोगे तो माला के द्वारा आप जाप कीजिए। माला के द्वारा जाप कर सकते हैं आप, या तो जैसे पांच माला आप जाप कर रहे हैं, ग्यारह माला आप जाप कर रहे हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है आपके पास कितना समय है। ज़्यादा कर लीजिए पर कम मत कीजिए। अगर आपने पांच माला डेली की करनी है सुबह, तो पांच माला डेली की करिए, कम मत कीजिए, ज़्यादा कर लीजिए बेशक।
अगर आपको माला के द्वारा जाप नहीं करना तो आप बिना माला के, बिना काउंटिंग के भी जाप कर सकते हो वो समय के अनुसार। जैसे आधा घंटा आपने लगा दिया अलार्म या आधे घंटे आपको जाप करना है तो आधे घंटे आप उस मंत्र का जाप करते रहिए। ये प्रक्रिया हो गई आपके मंत्र जाप की। उसके बाद आप जब आरती करते हैं, उसके बाद में जब प्रार्थना करते हैं कि मेरे जितने भी अवगुण हैं, जो भी गलती हुई है क्षमा कीजिए, मुझसे, मेरे परिवार से, जाने में अनजाने में कोई गलती हुई क्षमा कीजिए, मेरे घर में बरकत दीजिए, काम में बरकत दीजिए, काम धंधे में बरकत दीजिए, पैसे धेले में बरकत दीजिए, बंद रास्तों को खोलिए, नए रास्तों को और खोलिए और अपना आशीष प्रदान कीजिए, संतान दीजिए, अपने दूध प्रदान कीजिए, जो भी आपकी इच्छा है। उसके बाद जब आप जाप कर लेते हो, जब आप जाप कर लिया आपने, तो जाप करने के बाद आपको जो माथा टेकना होता है वो ज़मीन पर नहीं टेकना, आसन पर ही टेकना है। ज़मीन पर टेकोगे तो आपकी ऊर्जा फिर ज़मीन में प्रवाहित हो जाएगी। आपके शरीर में जो ऊर्जा इकट्ठी हुई है उस मंत्र के द्वारा, वो ऊर्जा आपके शरीर से धरती में समाहित हो जाएगी। तो जो आसन है, कोशिश कीजिए आसन इतना बड़ा हो कि आप माथा टेक पाएँ और उस आसन पर माथा टेकिए। माथा टेकने के बाद जब आप उठते हैं, जो भी गलती चलती हुई कान पकड़ के माफ़ी मांगी, तो ये पूजा करने की तरीका हो गया, प्रक्रिया हो गई डेली पूजा की। तो अगर आप इस तरीके से पूजा करते हैं, एक समय को बांधकर, एक माला से, एक आसन पर बैठकर, एक कपड़ों को पहनकर, तो आपकी जो पूजा है वो बलिभूत होती है, फलीभूत होती है, आपको उस पूजा का फल प्राप्त होता है। साथ ही कोशिश कीजिए कि कोई दिन ऐसा ना छूटे जिस दिन आप अपने देवता की, अपने इष्ट देवता की जोत ना जलाएं। जैसे कई बार हम बाहर होते हैं तो उस समय पर दिक्कत आती है कि हम जोत नहीं जला पाते, क्योंकि लगातार जो जोत जलाई जाती है, लगातार जो सेवा की जाती है, उसका फल होता है, खंडित नहीं होनी चाहिए। अभी मेरे साथ ऐसा हुआ कि मुझे लगभग भगवान शिव को सोमवार को स्नान कराते कराते चार साल, चार से ज़्यादा साल हो गए, चार साल से ज़्यादा हो गए। तो अभी मौसी की लड़की की शादी थी, तो अगले दिन शादी थी, तो सुबह सुबह मैं पहुंच गए। मेरे को ध्यान नहीं रहा कि सोमवार है और भगवान शंकर को स्नान कराना है, तो हम लोग जल्दी निकल गए। जल्दी निकलने के बाद काम वाम कराना था, तो एकदम मुझे याद आया। तो अब उस समय पे जल भी नहीं था, बताशे जो मैं चढ़ाता हूँ वो भी नहीं थे, कलावा भी नहीं था, और मतलब चंदन भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। क्योंकि जब मैं भगवान शिव को स्नान कराने के बाद शिवलिंग पर चंदन से राम लिखता हूँ और त्रिपुंड भगवान शिव के जो शिवलिंग पे बनाता हूँ चंदन से। तो फिर मैंने क्या किया, दूध की थैली एक ली और बताशे लिए, रोली ले ली उसकी जगह पर, चंदन की जगह पर।
और क्योंकि सवा रुपये में चढ़ाता हूँ, दो रुपये, तो फिर वो और एक मंदिर में जाकर, थोड़ा दूर मंदिर था, बाइक पे गया और अपना जब पूर्ण विधि जो है वो पूर्ण की, यानी कि नागा नहीं होनी चाहिए कि किसी भी दिन की आपकी नागा हो जाए, नहीं तो जो सेवा आप कर रहे हैं फिर वो खंडित हो जाती है, उसके बाद फिर मतलब शुरू से करनी पड़ती है। तो सिचुएशन कोई भी हो, स्थिति कोई भी हो, वो आप सोचिए कि हाँ उसको आपको पूर्ण करना है जो भी आपकी सेवा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। बाकी भोग जो है वो तो मैंने आपको बता ही रखा है कि जो देवता हैं आपके, उनका भोग देते रहिए महीने में एक बार, या फिर किसी जो उनका दिन होता है, स्पेशल जो दिन होता है उस दिन उनका भोग देते रहिए। अभी कल मैंने एक वीडियो डाली, कल मैंने भोग दिया था और मुझे नहीं पता था कि आज जैसे लोग जन्माष्टमी आज भी मना रहे हैं, लोग कल भी मना रहे हैं, पर हमारे यहाँ पे आज जन्माष्टमी मन रही है और अष्टमी है और कल गोगा नवमी है। बागड़ के देश, बागड़ देश के जो राजा हैं गोगा जहारवीर, हमारे घर के कुल देवता गुरु गोरखनाथ के शिष्य गोगा जहारवीर, उनकी नवमी है, बहुत बड़ा दिन है। मंदिर तो बंद है शायद, पर अपने घर में ही हम पूजा करेंगे। तो आप लोगों को सभी को गोगा नवमी की बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। बाबा आपकी झोली भरे, आपके तमाम सपनों को पूर्ण करे, आपके घर काम में बरकत दे, तमाम जो आपकी परेशानियां हैं उनको हरें। बाकी आपसे यही कहना चाहूँगा, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए, ताकि आप हमारे साथ जुड़ सकें और ऐसी ही जानकारियाँ आपको प्राप्त होती रहें। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बहनों और भाइयों तक, ताकि उन लोगों तक ये जानकारी पहुँचे, वो लोग भी इसका फ़ायदा उठा पाएँ। बाकी हम मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।